Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, आज का टॉपिक अनेक माता पिताओं और उनके बच्चों के लिए। इससे पहले कि हम आज के विषय पे बात करें, मैं आप सभी से कहना चाहता हूं कि प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप इस वीडियो के महत्व को समझ सकें। दोस्तों, क्यों हम चीज़ों और इंसानों को तब तक ही महत्व देते हैं जब तक कि हमें उनकी ज़रूरत हो? क्या आप भी ऐसे हैं? क्या आप भी चीज़ों और इंसानों को तब तक ही महत्व देते हैं जब तक कि आपको उनकी ज़रूरत हो? दोस्तों, चाहे चीज़ें हो या फिर इंसान हो, उन्हें इग्नोर ना करें। ज़रा सोचें, ज़रा सोचें, एक तिनका जिसे आप अपने पैरों तले रौंद देते हैं, एक तिनका जिसकी आपकी नज़र में कोई कीमत, कोई वैल्यू नहीं होती, लेकिन जब वही तिनका आपकी आंखों में चुभ जाए तो उससे ज़्यादा दर्द देने वाली और कोई चीज़ नहीं होती। दोस्तों, अपने बचपन को याद करें जहां आपको खिलौनों से खेलना, उड़ती हुई पतंगों की डोर को थामना कितना अच्छा लगता था। पर आप जैसे जैसे बड़े हुए वो खिलौने भी छूट गए और कहीं ना कहीं वो डोर भी छूट गई। दोस्तों, बचपन में आपको अपने माता पिताओं की छत्र छाया कितनी महत्वपूर्ण महसूस होती थी। आपने अपने जीवन का पहला कदम अपने माता पिता की उंगलियों को थाम कर आगे बढ़ाया। कहीं कदम लड़खड़ा ना जाए, कहीं आप गिर ना जाए, पर जैसे जैसे आप बड़े हुए, जैसे जैसे नई नई जिम्मेदारी आई, जैसे जैसे आप नए नए रिश्तों में बंधे, जहाँ पत्नी जहाँ बच्चे, उन नई जिम्मेदारियों, उन नए रिश्तों में आप उन पुराने रिश्तों को भूल गए। आप वो भूल गए जिनकी उंगलियों को थाम कर आपने पहली बार जीवन में चलना सीखा। आप वो भूल गए जिनकी छत्र छाया में आप अपने आप को बहुत महफूज समझा करते थे। जरा सोचें, जरा एक क्षण, एक पल वहीं ठहर कर सोचें कि क्या आज आपके पास दो मिनट भी है कि आप अपने माता पिता के पास बैठे, उन्हें समझ सकें, उनसे कुछ सवाल कर सकें, उनकी समस्याओं को सुन सकें। नहीं ना। कौन बदला? माता पिता तो वही हैं। दोस्तों, बदले आप हैं। जी हाँ, आप बदल चुके हैं। अगर और कुछ बदला है तो उन माता पिताओं के बाल सफेद हो गए हैं। वो उंगली जिसे आप कभी थाम कर आगे बढ़े तो वो उंगली कमजोर हो गई है, उनकी आंखें कमजोर हो गई हैं। दोस्तों, अपने माता पिता को ज़रूरत ना समझे, उन्हें महत्वपूर्ण समझे, उन्हें यह बताएं कि वो आपकी ज़िंदगी है। रोज़ आधा घंटा निकालें, अपने माता पिता के पास बैठें, उनसे बातें करें, उन्हें बताएं कि उनके लिए आप बड़े नहीं हुए, आप अभी भी उनके लिए बच्चे हैं। आज भी वो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, आज भी वो आपकी ज़िंदगी है। दोस्तों, एक विशाल पेड़, जरा सोचें कि एक विशाल पेड़ जब तक हमें फल देता है, जब तक उस पेड़ की टहनियाँ, जब तक उस पेड़ की विशाल टहनियाँ हमें छाया देती, हमें ठंडी हवाएं देती, तब तक वो पेड़ हमें अच्छा लगता है। पर जैसे जैसे वो पेड़ हमें फल नहीं देता, जैसे जैसे उसकी पत्तियां झड़ने लगती, हम उस पेड़ को काट देते हैं। दोस्तों, चाहे चीज़ें हो या फिर रिश्ते हों, रिश्तों के पीछे भागें, रिश्तों का ज़रूरत ना बनाएं, उन्हें महत्वपूर्ण बनाएं। वही रिश्ते आपके साथ होंगे, वही रिश्ते हर कदम हर सांस तक आपके साथ होंगे। सिर्फ इतना कहूंगा, सिर्फ और सिर्फ इतना कहूँगा कि उन माता पिताओं को भूल के भी ज़रूरत मत समझे, वो आपके हैं, वो आपके अपने हैं। दोस्तों, एक व्यक्ति था जो एक महिला से बहुत प्रेम करता था। उस महिला ने उस व्यक्ति को कहा कि मैं तुम्हारे प्रेम को तभी स्वीकार करूंगी जब तुम अपनी माँ का सर काट कर लेकर आओगे। वो व्यक्ति बहुत खुशी खुशी गया, खुशी खुशी गया और अपनी माँ का सर काट के लेकर आ ही रहा था कि रास्ते में उसे ठोकर लग गई और वो व्यक्ति गिर गया। उस कटे हुए सर से एक आवाज आई कि बेटा, तुझे चोट तो नहीं लगी, तू ठीक तो है? जरा सोचे, जरा एक क्षण के लिए सोचे कि हमने अपनी नैतिक वैल्यू को कितना गिरा दिया है। आज जहां समाज में दिन भर दिन ओल्ड एज होम की गिनती बढ़ती जा रही है, अरे दिल में जगह तो छोड़िए, आपके पास तो आपके घर में आपके माता पिता के लिए जगह नहीं रही। दोस्तों, जिन नकारात्मक विचारों की बेड़ियों ने आपको जकड़ कर रखा है, जिन नकारात्मक विचारों की बेड़ियों ने आपको बांध कर रखा है, उन बेड़ियों से आज़ाद हो जाएं, उन बेड़ियों से पूरी तरीके से आज़ाद हो जाएं। अपने माता पिता को महत्वपूर्ण समझें, उन्हें अपनी ज़िंदगी समझें। जिस दिन आप, जिस दिन आप अपने माता पिता को अपनी ज़िंदगी समझते हैं, उस दिन आपको बनाने वाला भी और आपको इस दुनिया में लाने वाला भी खुश होता है। ये वही माता पिता हैं। जी हाँ दोस्तों, ये आपके वही माता पिता हैं जिन्होंने अपने संघर्ष, जिन्होंने अपने दर्द की कहानी इसलिए लिखी कि आपको एक सुनहरा काल, आपको एक सुनहरा भविष्य दे सके। उन्होंने अपनी रातों की कई नींद, कई चैन आपके लिए गंवाई ताकि आप सुकून से सो सके, ताकि आपको सुकून की नींद आ सके। अंत में सिर्फ इतना ही कहूंगा कि आपसे बात करते करते बहुत भावुक हो चुका हूं। दोस्तों, माता पिता आपके हैं, आपके अपने हैं, उन्हें आपकी ज़रूरत है, उन्हें ज़रूरत मत समझें। आज उन्हें आपका साथ चाहिए, उन्हें महत्वपूर्ण समझें, उन्हें अपनी ज़िंदगी समझें, उन्हें अपना एक अनमोल हिस्सा समझें। सिर्फ इतना कहूँगा कि अगर मेरी बात, मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि आगे ऐसे बहुत सारे वीडियो आपको मिलते रहें। और अपने कमेंट्स करना मत भूलिएगा। मुझे इतने धैर्यपूर्वक सुनने के लिए आप सभी का धन्यवाद।